जय हिंद बच्चों, और मैं doctor Dharam Singh Meena, assistant professor economics, government arts girls college Kota. और इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ चीज़ें हैं जो साझा करने का प्रयास करूंगा। बहुत महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण ये है कि जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसकी पूरी सीरीज है ये, सिलेबस का डिस्कशन है ये, और प्रयास यही रहता है मेरा कि मैं आप लोगों के साथ सारी चीज़ें साझा करूं। फ़िलहाल इस वीडियो में मैं फर्स्ट पेपर की बात करूंगा, पेपर वन Geography का, सेकंड ईयर का। और इसके बाद जो है आ, मैं BA Part 3 का भी डिस्कशन करूंगा, वो अगले वीडियो में करूंगा। और इसके बाद सेकंड पेपर का डिस्कशन भी हम लोग करेंगे। धीरे धीरे जो है प्रयास रहेगा लगभग सारे पेपर्स को कवर किया जाए और आप लोगों की जो क्वेरीज है उनको दूर किया जाए। पहली बात तो ये कि आप लोगों के दोनों पेपर होंगे और वही पैटर्न रहेगा जो पहले था, सेमेस्टर लागू नहीं है, सेमेस्टर सिर्फ फर्स्ट ईयर में है। और मैं बहुत ज़्यादा वक्त नहीं लेते हुए डायरेक्ट जो है आप लोगों के BA Part 2 के सिलेबस के ऊपर आना चाहूँगा। देखिए, यदि आपको ये सिलेबस चाहिए तो टेलीग्राम पर देखिए, टेलीग्राम पर आप लोग DS Educator सर्च कीजिए, वहाँ मैं ये आप लोगों के साथ साझा कर दूँगा। टेलीग्राम महत्वपूर्ण है इसलिए क्योंकि वहाँ पर पीडीएफ साझा करना बहुत मुश्किल नहीं होता है। देखिए, दोनों पेपर पचहत्तर पचहत्तर नंबर के हैं, सेवेंटी फाइव ईच, और चौवन नंबर इसमें से पास होने के लिए कम से कम चाहिए थ्योरी में। और प्रैक्टिकल की बात करें तो पचास नंबर का प्रैक्टिकल आप लोगों के होगा, जिसमें भी अठारह नंबर अलग से पास होने के लिए चाहिए। पूरे तीन सेक्शन होंगे, तो ये आप लोग ध्यान रखें। यूनिट वन टू थ्री फोर फाइव जैसे थी वैसे ही है। अब मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साझा करता हूँ। देखिए, पहला क्वेश्चन आप लोगों के जो बनता है वो है nature and scope of human geography, यानी जो मानव भूगोल है उसकी प्रकृति और क्षेत्र। पहला क्वेश्चन आप लोग यहीं से पढ़ोगे। और इसके बाद जो है एक क्वेश्चन आप यहाँ से पढ़ोगे, विश्व की जनसंख्या की वृद्धि, उसका वितरण और उसकी समस्याएं क्या-क्या हैं। तो दो क्वेश्चन तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। इसके बाद जो है चूँकि रेगुलर प्राइवेट का अलग-अलग पेपर आता है तो आपको इनमें से पुराना पेपर देख लेना, जो थ्योरी नहीं आई है उसे आप लोग पढ़ लेना। इन तीनों, तीनों थ्योरीज में से जो जिसके नहीं आई है उसे पढ़ लेना। मेरे हिसाब में जो है जो ब्लाचे है इसका काफ़ी महत्वपूर्ण है योगदान, तो इनमें से किसी एक थ्योरी को आप लोग पढ़ के चलोगे और दोनों क्वेश्चंस को ये कंप्लीट करोगे तो पहली यूनिट आपकी कंप्लीट हुई। इसके बाद हम लोग बात करें जो प्रमुख ट्राइब्स है, यानी जो जनजाति है, उनकी क्या स्थिति है। तो मेरा ये मानना है कि आप लोग एक्सिमो, पिग्मी और बुशमैन को अच्छे से पढ़ ले और इन्हीं के क्वेश्चंस एग्जाम में आपको मिल जाएंगे। आ, इनके बारे में जो सारी चीज़ें हैं कि ये कहाँ कहाँ मिलती है, यानी उनका वितरण आप लोगों को देखना है और उनका क्या क्या व्यवसाय है और उन वो किस प्रकार के पर्यावरण में रहते हैं। तो एक्सिमो और पिग्मी और बुशमैन को पढ़ लीजिए, चाहो तो आप बाकी को छोड़ सकते हैं, कोई मेजर इशू नहीं है। देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में टॉपिक बताए जा सकते हैं, क्वेश्चंस बताना नामुमकिन है। सिलेबस पूरा दिया हुआ है कोटा यूनिवर्सिटी का और ये सिर्फ एक आइडिया है, कोई ये ना माने कि ये पेपर आएगा। प्रयास है बस आप लोगों को कि किस तरीके से ये करना है। पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है इसको लेकर के निश्चित तौर पे बताऊंगा, कौन सी बुक पढ़नी है इसको लेकर के भी मैं आप लोगों के साथ चीज़ें जो है साझा करूंगा ही। डेफिनेशन की बात करें तो ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। पहला देखो, पहला टॉपिक हमेशा हर उसका अलग यूनिट का इंपॉर्टेंट होता है, जहां आर्थिक भूगोल का अर्थ प्रकृति और क्षेत्र जो है, पहला क्वेश्चन ये बनता है, nature importance and scope of economic geography, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद जो है आ, मेरा ये मानना है कि जो एनर्जी रिसोर्सेज है ना, ये आप थोड़ा सा ज़्यादा अच्छे से पढ़ेंगे, ख़ास तौर पे कोयला, और कोयले को ज़्यादा डिटेल से पढ़ना पड़ेगा। कोयला हमेशा एग्जाम में आता है, पेट्रोलियम भी आ सकता है, तो ये दोनों इंपॉर्टेंट है। बाकी बीच के टॉपिक को आप छोड़ सकते हो यदि इन दोनों को पूरा पढ़ते हो। एटॉमिक और हाइडल को भी पढ़ ली पढ़ लीजिए, तो उसके बाद ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए हो जाएगा। आ, मैं इस पेपर में बताऊं, देखो डायग्राम्स इसमें बहुत बनेंगे, आपको डायग्रामों का ध्यान रखना है। लोकेशन वाइज भी वर्ल्ड के मैप की नॉलेज आपको होनी चाहिए। इसके बाद एग्रीकल्चर के प्रकार, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्रीकल्चर के प्रकार आ, यानी कृषि के प्रकार, और कृषि के प्रकार में उन कौन कौन सी कंडीशंस हैं जो प्रभावित करती हैं, कौन कौन सी भौगोलिक दशाएं जो फसलों के वितरण को और उत्पादन को प्रभावित करती हैं, यानी ये चीज़ें इसके बारे में पढ़नी है आपको। जिस भी फसल के बारे में आप पढ़ोगे उनके बारे में क्या क्या चीज़ें पढ़नी है आपको, वो उनको कैसी भौगोलिक दशा चाहिए, उनका वितरण कैसा होना, कहाँ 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 पे है, और ये जो है, और उनका उत्पादन कैसा है। तो ये तीन चीज़ें जो आपको जो है हर फसल के बारे में पढ़नी है, जो भी फसल आप पढ़ोगे। तो कौन कौन सी फसल आपके लिए इंपॉर्टेंट है, देखो गेहूं हमेशा से इंपॉर्टेंट रहा है, चावल इंपॉर्टेंट रहा है, रबड़ बहुत इंपॉर्टेंट रहा है, तो ये आपको देखना पड़ेगा थोड़ा सा। और विश्व के जो है एग्रीकल्चर रीजन यानी विश्व की जो कृषि प्रदेश है वो भी आपको देख लेने चाहिए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मेरे हिसाब में बनती है अपने आप में। यदि मैं बात करूं distribution and production of minerals, यानी जो खना खनिज है, खनन है, उनके बारे में हम लोग बात करें, खनिजों के बारे में, उनके वितरण और उत्पादन के बारे में, तो देखिए फिर वही बात आती है कि कम से कम आपको कुछ एक जो मिनरल्स हैं वो बहुत अच्छे से पढ़ लेने चाहिए। ये बहुत बड़ी यूनिट है। एक तो आयरन और को आप अच्छे से देखिए, इसके बाद लोकेशन ऑफ इंडस्ट्रीज में आप लोग आयरन एंड स्टील को ज़रूर पढ़ें, कॉटन टेक्सटाइल्स को ज़रूर पढ़ें। इसके बाद जो है इंडस्ट्रियल रीजन्स को ज़रूर देख करके जाएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पर, ये दस नंबर में सॉरी सात नंबर में आने की संभावना है। और ocean trade routes of the world यानी जो सामुद्रिक मार्ग हैं व्यापारों के, वो भी जो है सात नंबर में आने की संभावना है। ये एक प्रकार से स्ट्रेटजी आप लोग अपना सकते हैं। सिंह एंड सिंह की मानव भूगोल बहुत अच्छी आती है, इसको यहाँ से आप मानव और आर्थिक भूगोल इसे आप लोग पढ़ सकते हो। हिंदी ग्रंथ अकादमी की जो है आर्थिक भूगोल सक्सेना और अग्रवाल की आती है, ये बहुत अच्छी किताब है, इसे आप लोग पढ़ सकते हो हिंदी वाले बच्चों के लिए। इंग्लिश वाले बच्चों के लिए भी काफ़ी बुक्स हैं जो मार्केट में अवेलेबल है, आप लोग उसी के अकॉर्डिंग खुद की जो प्रिपरेशन है वो कर सकते हो। इस वाले पेपर की खास बात यह है कि इसमें आपको डायग्राम ज़रूरी है, वर्ल्ड का मैप ज़रूरी है यदि नंबर लाने हैं तो, आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस ज़रूरी है। देखिए 120 पेज का एक रजिस्टर आप लोग हर पेपर के लिए बना लीजिए और उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप लोग पॉइंट आउट कर लीजिए, पॉइंट्स आप लोग नोट कर लीजिए। ये एक बहुत तरीका है जिसे आप लोग, जिसके माध्यम से आप लोग याद रख सकते हो। वन वीक सीरीज़ को मैंने पहले भी कहा है कि अवॉइड करें। पासबुक आप लोग चाहो तो ले लो, किताब मैंने बता दी है, दोनों बुक्स इस पेपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मेरा उद्देश्य यही रहता है कि मैं उस जिस पेपर के बारे में आप लोग के साथ डिस्कस कर रहा हूँ उसको बहुत अच्छे से आप लोगों के साथ साझा करूँ। और मैंने ये पहले भी आप लोगों से कहा है बेटा कि कोई भी जो पेपर होता है बिल्कुल निश्चित तौर पर ये बिल्कुल भी श्योर नहीं है कि वो जो बताया जा रहा है उतना ही आए, लेकिन कोशिश की जाती है कि आप लोगों के साथ सारी चीज़ें जो है साझा की जाए। तो आप लोग थोड़ा सा देखिए, पढ़िए, समझिए और उसके बाद हम लोग जो है और डिस्कशन इसके ऊपर करेंगे। सभी बच्चों को शुभकामनाएं, wishing you all the best और गुड लक।